पुरुषों का जो गुप्त अंग होता है, इंटीमेट ऑर्गन होता है या लिंग होता है, और इसके नीचे जो बॉल्स होते हैं जिसके अंदर टेस्टिस रहता है, ये पुरुषों के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप रिप्रोडक्टिव स्टेज में हैं या आप एक्टिव सेक्स करते हैं या नॉर्मली एवरीडे आप हस्त मैथुन करते हैं या आप ओरल सेक्स में भी इन्वॉल्व होते हैं बिना कंडोम लगाए, तो ऐसी कंडीशंस में इस जगह की सफाई करना बहुत ही ज़रूरत हो ज़रूरी होता है। और अगर आप नहीं कर रहे हैं तो फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं अपनी बेबाक राय आपके सामने रख रहा हूँ दो चीज़ों के बारे में कि एक तो ये है कि ये जो इंटीमेट एरिया है आपका, जो गुप्त अंग वाला एरिया है, बॉल्स का एरिया है, इसकी सफाई कैसे करना है और इसकी सफाई अगर हम नहीं करें तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है। अगर आपको भी जानना है तो आपको एक ही चीज़ करना है, वो है कि आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है फ्रेंड्स। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है। देखिए, महिलाओं का जो गुप्त अंग होता है वो बहुत ही लीनियर होता है, समानांतर होता है। वहाँ की सफाई करना बहुत इजी है। महिलाओं के लिए तो इतनी सारी क्रीम्स भी हैं, वैक्सिंग के प्रोसीजर्स हैं, पार्लर में भी अवेलेबल हैं और रेज़र भी मार सकते हैं और किसी तरीके से वो उस जगह की सफाई कर सकते हैं। और महिलाएं यूजुअली क्या है, ज़्यादा सफाई पसंद होती हैं, लेकिन जहाँ तक हम पुरुषों और लड़कों की बात करें वो थोड़ा लेज़ी होते हैं और उनको पता ही नहीं है। उनके लिए ऐसे क्रीम्स भी अवेलेबल नहीं है, ऐसे पार्लर तो है नहीं जहाँ जाके आप अपने गुप्त अंग के आसपास की सफाई करवा सकें, बालों की सफाई करवा सकें, उस एरिया की सफाई करा सकें। ऐसे पार्लर तो है ही नहीं आपके लिए। तो फिर क्या किया जाए और ये क्यों ज़रूरी है? देखिए, पहले मैं आपको बता दूं कि क्यों ज़रूरी है और किन लोगों को करना ज़रूरी है। अगर आप हस्त मैथुन करते हैं और उस वक्त आपने तेल लगाया हुआ है, कोई कोई लोग क्या है तेल लगाकर हस्त मैथुन करते हैं, उनको फीलिंग तभी ज़्यादा आती है। अच्छी बात है, इसमें कोई गलत बात नहीं है, लेकिन अगर तेल लगा के आपने हस्त मैथुन समझो शाम या रात को किया है, उसके बाद इमीडिएटली आपको स्नान करना ज़रूरी है। या उस एरिया को, आपका जो इंटीमेट एरिया है, लिंग है, उसके आसपास की बॉल्स है और लिंग है, वहाँ का तेल लगा हुआ है, उसको इमीडिएटली आपको धो लेना चाहिए। आपका जो लिंग है, आपके बॉल्स हैं जिसमें टेस्टिस रहते हैं, वो किसी दूसरे अंग की तरह ही है, जैसे आपके हाथ के जैसे, आपके चेहरे के जैसे, या आपके किसी बॉडी पार्ट के जैसा ही है। इसलिए आपको उसके सफाई करना ज़रूरी है। नहीं करेंगे तो फंगल इन्फेक्शन वहाँ हो सकता है या कोई दूसरे टाइप की स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है। स्किन तो है ही वहाँ पर। ओके, दूसरी बात यह है कि अगर आप ओरल सेक्स करते हैं और कॉन्डोम का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपके पार्टनर को बहुत ही गंदा लगता है, भद्दा लगता है। कभी-कभी वो बोल नहीं पाती है आपसे, पर मैं उनकी तरफ से आपको बता रहा हूँ कि अगर उस जगह पर बाल हैं तो बिल्कुल आपको बाल को शेव कर लेना चाहिए। मेल्स के लिए तो वैक्सिंग की ज़रूरत ही नहीं है, शेविंग इजी ऑप्शन है। लेकिन शेविंग करते समय आपको बहुत ध्यान रखना चाहिए क्योंकि आपका जो एरिया है वो ज़्यादा लीनियर नहीं है, एक समान नहीं है, उबड़ खाबड़ एरिया है। बॉल्स की बात करें या PENIS की बात करें, इसलिए आपको वहाँ पे शेविंग बहुत ध्यान से करना है। और समझिए कि आप जिम गए हैं, आपने बहुत एक्सरसाइज की है, उसके बाद भी उस एरिया में काफ़ी सारा पसीना इकट्ठा हो जाता है। इस समय भी आपको जिम से आने के बाद शावर लेना बहुत ज़रूरी है। कोई भी जो आप शैम्पू लगा रहे हैं वहाँ पर या कोई भी साबुन लगा रहे हैं, इस पे ज़्यादा तवज्जो मत दीजिए कि उस शैम्पू में खुशबू ज़्यादा होना चाहिए या उस शैम्पू में फ्रेगरेंस या समझिए कि उसका इम्पैक्ट ज़्यादा होना चाहिए, वो ज़रूरी नहीं है। लेकिन उसमें आयुर्वेदिक गुण अगर हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। या डेटॉल का साबुन अगर आप यूज़ करेंगे या कोई पतंजलि का ऐसा साबुन है नीम वाला, वो अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके लिए बेहतर रहे, रहेगा। तो मेडिसिनल वैल्यू वाला जो साबुन अगर आप वहाँ यूज़ करेंगे तो बेटर रहेगा। और केमिकल्स वाला यूज़ करेंगे तो आपका जो लिंग है वो आपको जलन हो सकती है, बहुत इंटीमेट एरिया होता है, बहुत नाजुक एरिया होता है, इसलिए आपको बहुत ही जलन हो सकती है और लंबे समय में आपको स्किन प्रॉब्लम्स भी हो सकती है, सूखापन भी आ सकता है। इसलिए ये टिप्स आपको फॉलो करनी है और आप स्वस्थ रह सकेंगे इस तरीके से। इस तरीके से आपने गुप्त अंग का जो एरिया है वहाँ का हाइजीन आप मेंटेन कर पाएंगे। तो अगर जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड से शेयर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको जल्दी मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी ही इन्फॉर्मेशन आपके साथ साझा करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।